हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि मेरे द्वारा दोस्तों सुबह में ही बताया गया था कि polytechnic प्रवेश परीक्षा का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है ऑनलाइन फॉर्म भरने का, लेकिन दोस्तों सुबह में लिंक एक्टिव नहीं हुआ था जहां से आप लोग ऑनलाइन फॉर्म भर सकते थे। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो है अभी जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है फॉर्म ऑनलाइन भरने के लिए लिंक एक्टिव हो चुका है, जहाँ से दोस्तों आप लोग जो है फॉर्म क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि कैसे आप लोग जो है अपने मोबाइल से अपना फॉर्म कैसे भर पाएंगे, किस वेबसाइट से जाकर के आपको अपना फॉर्म भरना है, स्टेप बाय स्टेप जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, जिससे दोस्तों आप लोग अपने मोबाइल से ही क्या कर सकते हैं, अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो अगर आप लोग भी दोस्तों ये जानकारी डिटेल में लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो हल्का लंबा बनेगा, लेकिन दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए ही बनाया जा रहा है। तो आप लोग अगर पूरा डिटेल में समझना चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चले दोस्तों बिना टाइम गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बता दें कि polytechnic प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए इस चैनल पर जो है ऑल सब्जेक्ट का ऑनलाइन क्लास आप लोगों के लिए लिया जा रहा है। तो अगर आप लोग नहीं जानते हैं या फिर क्लास नहीं करते हैं प्रत्येक दिन तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा करके ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही दोस्तों अगला क्लास हम अपलोड करें तो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि आखिर जो है अपने मोबाइल से आप लोग स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म भरेंगे। तो सुबह में दोस्तों जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें दोस्तों मेरे द्वारा आप लोगों को बताया भी गया था बहुत सारा चीज़, और यहाँ पर भी आप डिटेल में जो है बहुत सारा चीज़ देख सकते हैं। देख सकते हैं कि जो आपका जो है सत्रह तीन दो हज़ार बीस को जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था इसमें भी दोस्तों स्टेप बाय स्टेप जानकारी दिया गया है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आखिर ऑनलाइन जो एप्लीकेशन आपका जो होगा फॉर्म आप भरेंगे वो कहाँ से और किस तरह से स्टेप बाय स्टेप आप भर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्लियरली यहाँ जो है जानकारी दिया गया है। फिर आपको हम वेबसाइट पर भी अभी ले जाएंगे और पूरा वेबसाइट पर भी दिखाएंगे कि आखिर आप लोग कैसे जो है अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन भरेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु है ना अभ्यर्थी परिषद के है ना उक्त वेबसाइट पर जाकर online application portal of DCEC 2020 link पर क्लिक करें। अब आपको किस वेबसाइट पर जाकर के क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको वेबसाइट जो है हम दिखा दें, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि वेबसाइट है B C E C board dot Bihar dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर जाने के बाद वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, अभी हम आपको वहाँ पर ले चलेंगे। उस लिंक पर दोस्तों, और लिंक क्या होगा, online application portal of D C E C E 2020, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वहाँ पर क्या किया जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, ये स्टेप वन, स्टेप वन आप वहाँ जो है आपका ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लिक करें, इसके उपरांत है ना आवेदन प्रपत्र भरने हेतु जो निर्देश दिखेगा उसे अभ्यर्थी अच्छी तरह से क्या कर लेंगे, पढ़ लेंगे। तो स्टेप वन यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको हम बताने वाले। तो चलिए सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं, जो आपका लिंक अभी ही तुरंत एक्टिव किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों ये है। आप देख सकते हैं कि जो वेबसाइट है वो B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in. आप किसी अपने जो है किसी भी ब्राउज़र में, जैसे हमने क्रोम ब्राउज़र में यहाँ पर खोल रखा है, आप किसी भी ब्राउज़र में सर्च करेंगे B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in. जैसे ही सर्च करेंगे तो दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट है polytechnic के लिए या फिर बी सी ई सी का ये क्या है दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर आप पहुंच जाएंगे और इस वेबसाइट पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका एक सेक्शन मिलेगा। ये सेक्शन आप गौर से यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, बोला गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स। और इसमें दोस्तों ये जो तीसरा लिंक है, अगर आप लोग polytechnic का फॉर्म भरना चाहते हैं polytechnic का, तो ये तीसरा लिंक जो आप देख सकते हैं online application portal of D C E C E. कुछ स्टूडेंट पी का भरेंगे, कुछ पी पी का और कुछ स्टूडेंट पी एम या फिर जो पी पी एम डी का जो भरना चाहते हैं, तो उन सभी के लिए यही दोस्तों आपका जो है ये जो लिंक जिस पर हमने दोस्तों क्लिक किया वही लिंक है। अब इस लिंक पर आप जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो क्या आपके सामने खुल के आएगा। मेरा नेट हल्का स्लो है तो हल्का टाइम जो है लग रहा है। यहाँ पर देखिए आपका जो है साइट क्या हो रही है, ओपन हो रही है। जैसे ही आपका जो है क्लिक करने के बाद आपका इस तरह से साइट क्या हो जाएगी, खुलेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको तीन ऑप्शन जो है मिल रहा है, इंफॉर्मेशन ब्रोचर, इसके बाद आप देख सकते हैं कि इम्पोर्टेंट शेड्यूल, और जो तीसरा ऑप्शन है अप्लाई ऑनलाइन। अप्लाई ऑनलाइन का जो ऑप्शन है इस पर दोस्तों आप अब क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। तो अप्लाई ऑनलाइन पर जैसे ही दोस्तों हमने क्या किया, क्लिक किया, तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है इस तरह से आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन जो है खुल के आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा कि आपको बताया गया है इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन फॉर है ना कैंडिडेट्स। आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिया गया है जो कि पहले ही आपको क्या करना है, तैयार रखना है। इसके लिए आपको ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर ये सब पहले ही दोस्तों क्या कर लेना है, आपको पहले से क्या करना है, तैयार रखना है। सॉफ्ट कॉपी ऑफ जो है पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ये फ़ोटो का भी फ़ोटो कम से कम दोस्तों क्या होना चाहिए, एक सौ के बी का, एक सौ के बी का दोस्तों क्या होना चाहिए, फ़ोटो होना चाहिए। लेस देन मतलब एक सौ के बी से अंदर का आपका क्या होना चाहिए, फ़ोटो होना चाहिए। ये सब आप क्या करेंगे, इसके बाद आधार कार्ड, आधार कार्ड, इसके बाद है क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग से अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो वो, या नहीं तो आप एटीएम से करना चाहते हैं तो एटीएम, या फिर जो आपका डेबिट कार्ड है वो आप अपने पास इतना पहले क्या कर लेंगे, रखेंगे, तब आप फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि इस सभी का दोस्तों ज़रूरत पड़ेगा। अब ये सब इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद अब आप देख सकते हैं कि आपको अब करना क्या है।
तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा साइन इन का। एक ऑप्शन क्या दिख रहा है, साइन इन का। तो ये साइन इन वो स्टूडेंट यहाँ पर करेंगे या फिर एक्टिव अकाउंट जो वो स्टूडेंट करेंगे जो दोस्तों पहले ही रजिस्ट्रेशन करवा ले। जैसे मान लीजिए कि पिछले साल उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया था तो उन लोगों का यहाँ पर डायरेक्ट साइन इन होगा। लेकिन जो स्टूडेंट फर्स्ट बार इस बार क्या कर रहे हैं, एडमिशन अपना फर्स्ट बार भरने जा, जा रहे हैं, मतलब वो कभी रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए हैं, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक ऑप्शन न्यू रजिस्ट्रेशन का। न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आपको दिख रहा है। न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दोस्तों जो आपको दिख रहा है इस पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। तो चलिए हम क्लिक करके देखते हैं कि आखिर इसके बाद आपको क्या-क्या जो है मांगा जाएगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पर दोस्तों आपने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद देखते हैं कि आपका फॉर्मेट यहाँ पर क्या हो चुका है, खुल चुका है। अब हम देखते हैं कि इसमें आपको आखिर क्या-क्या डालना होगा। स्टेप बाय स्टेप पूरा बताएंगे, पूरा डिटेल में जानकारी देंगे, तो आप लोग बने रहिए, क्योंकि अगर आप लोग चाहते हैं पूरा कि किस, किस तरह से आपका जो है फॉर्म फिलअप होगा, तो यहाँ पर सबसे पहले जो आपको भरना होगा, क्या भरना होगा आप देख सकते हैं। जो सबसे पहले पहला चीज़ है वो है कोर्स ग्रुप। कोर्स ग्रुप जो स्टूडेंट पीई से करना चाहते होंगे, पीई जो पी पीई या फिर जो पीएम या फिर पीएमडी, जिस ग्रुप से आप लोग जो है करना चाहते होंगे polytechnic, वो दोस्तों आप जो है इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मान लीजिए कि जिसको पीई करना है तो पीई से करना है तो ये क्या होगा, पीई पर क्लिक कर तो देखिए पी क्या हो गया, टिक हो गया। अब आप पी पर टिक करने के बाद देख सकते हैं कि आपका जो है यहाँ पर आगे क्या पूछा जा रहा है, your name. आप अपना क्या करेंगे, नाम डालेंगे, first name, middle name, last name. इसके बाद री इंटर your name, मतलब फिर से आप यहाँ पर फर्स्ट, मिडिल और लास्ट नेम फिर से डालेंगे। इसके बाद आप अपना क्या डालेंगे, date of birth. Date of birth यहाँ पर डेट होगा, यहाँ पर मंथ होगा, यहाँ पर ईयर होगा। फिर से डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, मंथ और ईयर करके। इसके बाद आप आगे देख पा रहे होंगे कि आगे आपको करना क्या है। आगे आप देख सकते हैं कि you are you permanently है ना रेसिडेंट, रेसिडेंट ऑफ बिहार, मतलब आप क्या परमानेंटली जो है बिहार के रहने वाले हैं। तो अगर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बोला जा रहा है कि सेलेक्ट करने के लिए, अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप दोस्तों ये जो आप दिख रहा है कि सेल, ये आप सेलेक्ट का जो ऑप्शन है ये जो दिख रहा है, इस पर जैसे ही आप दोस्तों क्लिक कीजिएगा, देखिए क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आया, अगर आप बिहार के हैं, परमानेंटली बिहार के रहने वाले हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो यस ऑप्शन है, यस को हम क्या कर लेंगे, क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये क्या हो गया, यस हो गया। और जो नो होंगे तो वो क्या करेंगे, नो डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अगला जो क्या भरना है आप देख सकते हैं कि एलिजिबिलिटी, माता पिता या फिर मूल निवास। तो आप जो है क्या करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन खोलेंगे, माता पिता या मूल निवास है तो अगर परमानेंटली है तो यहाँ पर आप माता पिता आपका मूल निवास होगा। इसके बाद आपका जो है क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं कि कैटेगरी आपको क्या करना है, रिजर्वेशन कैटेगरी जो होता है S C S T O B C, यहाँ पर जैसे आप इसको दबाएंगे तो आपके सामने सभी जो है कैटेगरी खुल जाएगा। तो जैसे मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट जो है बीसी के हैं तो यहाँ पर बीसी सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, देखिए बीसी आ गया। इसके बाद आपको फिर से कैटेगरी क्या करना है, सेलेक्ट करना है। फिर से आप अगले ऑप्शन में देख सकते हैं कि अगले ऑप्शन में भी फिर से कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से आपको एक बार कैटेगरी क्या कर लेना, सेलेक्ट कर लेना। कैटेगरी बहुत ही मायने रख सक-, रखता है, इसलिए दो दो बार आपसे क्या करवाया जा रहा है, भरवाया जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि do you है ना क्लेम्ड डिसेबल कोटा, मतलब आप क्या विकलांग है, जो आपका डीक्यू कोटा से रिलेटेड, मतलब जो विकलांग होंगे वो यहाँ पर आपका ऑप्शन में करेंगे यस, लेकिन जो विकलांग नहीं होंगे यहाँ पर करेंगे नो। तो नो करने के बाद अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब आपको क्या करने की ज़रूरत है। ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डालना है, फिर से ईमेल आईडी डालना है, पासवर्ड आपको क्या करना है डालना है, और पासवर्ड को फिर से यहाँ पर क्या करना है कन्फर्म करना है। कन्फर्म करने के बाद आगे आप देख सकते हैं कि आगे क्या क्या भरना है, मोबाइल नंबर, इसके बाद re enter your mobile number on the application, फिर से आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद आधार कार्ड डालना है। इसके बाद देख सकते हैं कि क्वेश्चन यहाँ पर आपको जो सेक्रेटरी क्वेश्चन है यहाँ पर आप जैसे आप इसको ऑप्शन यहाँ पर खुलेगा आपको देख सकते हैं नेम your first teacher, ये तो ये आप क्या करेंगे यहाँ पर डालेंगे। इसके डालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं, your secretly answer, जो आपने आंसर सेक्रेटरी आंसर बनाया वो यहाँ पर क्या कर देंगे, डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे दोस्तों, अब इंटर है ना कोड, आप यहाँ पर कोड क्या करेंगे, cap captcha code, captcha code यहाँ पर क्या करेंगे डालेंगे। जैसे दोस्तों आप क्या करेंगे कि सब कुछ भर लेंगे तो कैप्चा कोड यहाँ पर आपका जो है आ, ये आप देख सकते हैं कि कैप्चा कोड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। कैप्चा कोड यहाँ पर क्या कर देंगे आप लोग डाल देंगे। डालने के बाद साइन अप करेंगे। क्या करेंगे, साइन अप करेंगे तो फर्स्ट स्टेप में साइन अप करने के बाद आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और आपके ईमेल पर भी और आपके मोबाइल पर भी। इतना करने के बाद आपको क्या होगा, एक जाएगा आपके पास ये आ, मैसेज जाएगा। अब उस मैसेज के बाद आप इतना करने के बाद ये आपका दोस्तों रजिस्ट्रेशन का प्रक्रिया हो गया। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि दूसरा स्टेप में अब आपको क्या करना है। स्टेप टू में देख सकते हैं कि पर्सनल इंफॉर्मेशन भरना है। स्टेप टू में पर्सनल इंफॉर्मेशन आपको क्या करना होगा, भरना होगा। जैसे ही वहाँ पर आप क्या करेंगे, जो रजिस्ट्रेशन करवा लेने के बाद आप पर्सनल इंफॉर्मेशन भरेंगे। इसके बाद स्टेप थर्ड में क्या करेंगे, फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसके बाद जो है स्टेप फोर्थ में क्या करेंगे, आप जो है एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन, मतलब आप कितना पढ़े हैं, मतलब जो आपका इंटर है कि मैट्रिक है, ये सब भरने के बाद स्टेप फाइव आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन प्रीव्यू your application, मतलब फिर से आप एक बार अपनी एप्लीकेशन को देख लेंगे। और जो सिक्स नंबर है, सिक्स नंबर में आप क्या करेंगे, देख सकते हैं कि स्टेप सिक्स में पेमेंट करेंगे आप। पेमेंट भी आपको ऑनलाइन करना होगा या फिर आप ड्राफ्ट से भी क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बैंक चालान से भी कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। तो वहाँ पर सारा ऑप्शन दिख जाएगा आपको, तो वहाँ से आप लोग जो है स्टेप बाय स्टेप सारा चीज़ आप कर सकते हैं। फ़ी के बारे में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फ़ी है जिस, जैसे ओबीसी के लिए सारा हम बता चुके हैं। ये दोस्तों आपको बता दें कि ये जो नोटिफिकेशन इसमें सारा जानकारी दिया गया स्टेप बाय स्टेप की क्या करना है, कैसे करना है, नहीं करना है। ये आप, ये आपका जो नोटिफिकेशन है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जिस टेलीग्राम चैनल का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए इसका पीडीएफ और जितना भी आप लोगों से संबंधित जितना भी छोटा बड़ा जानकारी होगा टेलीग्राम चैनल पर भी आप लोगों को मिलता रहेगा टाइम टू टाइम। तो आप लोग जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और ये दे देंगे वहाँ से, तो आप लोग पढ़ पढ़ के भी अगर आप बातें कुछ नहीं समझ में आया हो तो आप लोग इसको फिर से स्टेप बाय स्टेप पढ़ करके भी आप क्या कर सकते हैं, अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर फॉर्म से संबंधित और भी कोई भी कंफ्यूजन आपके पास बच गया हो, हो सकता है कि कुछ टॉपिक छूट गया हो मुझसे, तो आप लोग क्या करेंगे कमेंट में लिख देंगे, मैं हंड्रेड परसेंट आपके कमेंट का रिप्लाई करने का कोशिश करूंगा। आशा करते हैं कि आज का ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। जानकारी अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा। और यहाँ पर आपका सारा ऑनलाइन क्लास लिया जा रहा है तो आप लोग जो है सारा क्लास प्रत्येक दिन कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।